नमस्कार, मैं सुनीता katha manthan में आप सबका स्वागत करती हूँ। katha manthan में आज सुनिए बनफूल जी की कहानी दूध का दाम। रेलगाड़ी के आने का अंदाजा स्पष्ट होने लगा था। अब जब कभी भी वह प्लेटफार्म पर पहुंचने ही वाली थी, उसे पकड़ने के लिए अत्यंत बेशकीमती सुंदर वस्त्रों में सजी धजी सुंदर सुडोल तनगी सुदर्शना स्वरूपा युवतियां इटलाती बिलखाती हुई स्टेशन के उस प्लेटफॉर्म पर आ पहुंची थी। सुंदर युवतियों के उस झुंड के आसपास चारों ओर कई बंगाली नौजवान भी घिरने शुरू हो गए थे। कोई कोई तो इस तरह के भाव अपने चेहरों पर बनाए हुए थे जैसे कि कहीं आ भिड़ने में उनकी कोई अपनी दिलचस्पी नहीं है, जबकि कुछ तो अपनी पूरी समझदारी और चतुराई के साथ इन्हीं के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहे थे। सुंदर युवतियों के साथ उस मधु गुंजार भरे माहौल में एक ढली हुई अवस्था की वृद्धा महिला उसी रेलगाड़ी को पकड़ने की आशा में बढ़ती चली आई थी। तभी वहां ढीले ढाले ढंग से बांध कर रखे किसी व्यक्ति के बिस्तर बंद के फीते में उनका पांव जा उलझा और वहीं धड़ाम से गिर पड़ी। काफी चोट आई। वह जोर जोर से कर्राने लगी, परंतु उसकी ओर किसी ने देखा तक नहीं। उनकी सहायता करने के लिए किसी ने भी कुछ ना कहा ना कुछ किया, और करने की कोई बात भी नहीं थी। कारण स्त्रियों के प्रति सभ्य शिष्टाचार निभाने की भावना जो बात है वह तो विदेशियों के प्रभाव के रूप में वहां आई है, लेकिन वह केवल उनके अपने देश की युवतियों के लिए ही कार्य रूप में परिणत होती है। इसलिए जो स्त्रियां युवती ही नहीं, उनके प्रति शिष्टाचार दिखाने की आवश्यकता नए जमाने के नवयुवकों में कहाँ है। वैसे वहां जितने मुसाफिर थे वे सभी के सभी केवल उन युवतियों के झुंड को लेकर ही प्रकट रूप में अथवा छिपे छिपे तौर पर व्यस्त नहीं थे। जिन सज्जन महोदय के बिस्तर बंद के फैले फीते में पैर के अटक जाने से वह वृद्धा गिर पड़ी थी, वे अच्छे खासे पढ़े लिखे शिक्षित और सुसभ्य समाज के सम्मानित पुरुष थे। वे भी वहां पास में ही खड़े थे। उन्होंने इस वृद्धा को डांट फटकार कर भरे लहजे में एक उपदेशी वाक्य झाड़ दिया, रास्ते पर निगाह कड़ाकर नहीं चल सकती, अगर जरा और तेज का झटका लगता तो मेरे बिस्तर बंद का फीता ही टूट जाता। पक्के फर्श पर गिर पड़ने के कारण उस वृद्ध महिला के दाहिने पैर में गहरी चोट आई थी। फिर भी जैसे तैसे खड़ी होकर वह लंगड़ाते लंगड़ाते प्लेटफार्म पर तेजी से आगे बढ़ने लगी, क्योंकि गाड़ी प्लेटफार्म पर आ लगी थी। इस डिब्बे उस डिब्बे में दौड़ धूप करते हुए भी वह किसी एक में घुस नहीं पा रहा पा रही थी। हालांकि चाहे जैसे भी हो, किसी ना किसी डिब्बे में अपने लिए उसे एक ठिकाना तो जुटाना ही था। रेलगाड़ी ज़्यादा देर तक अब रुकेगी नहीं, जबकि किसी भी डिब्बे में घुसना असंभव हो रहा था। जैसे तैसे गिरते पड़ते एक इंटर क्लास जो उस जमाने में रेलगाड़ियों में प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय श्रेणी के अलावा एक इंटर क्लास का जोड़ा डिब्बा भी होता था, जो आजकल के आरक्षित द्वितीय श्रेणी के शयन यानों जैसा होता था। उस इंटर क्लास के डिब्बे में घुस आई। उसे उसमें चढ़ते देखकर डिब्बे में बैठे सारे के सारे यात्री विरोध में चीखने चिल्लाने लगे। डिब्बे में चढ़ाने के बाद भी उसे बैठने की कोई जगह नहीं मिली। वैसे उस डिब्बे में जगह की कोई कमी नहीं थी। सुसभ्य समाज के एक माननीय बंगाली महोदय अपने सारे बंडल बिस्तर और सामान को बैठने की सीट पर फैलाकर ही पांव पसारे बैठे थे। अगर वे जरा सा भी सरक जाते तो उस वृद्धा को बैठने की जगह बहुत आसानी से दे सकते थे। सरक कर जगह तो उन्होंने दी नहीं, परंतु उपदेश देने से नहीं चुके। घुसने को तो डिब्बे में घुसाई, अब जरा यह तो बताओ बुढ़िया की बैठोगी कहाँ? मैं आप लोगों के पैरों के पास फर्श पर ही जैसे तैसे बैठ जाऊंगी भाई साहब, बस दो ही स्टेशनों की तो बात है, उसके बाद रेलगाड़ी जहाँ रुकेगी बस वहीं उतर जाऊंगी। आप लोगों को बहुत अधिक देर तक असुविधा नहीं पहुंचेगी। उन्हीं सज्जन के जूतों के जोड़ों को थोड़ा सा सरकाकर वह उनके पैरों के तलवों के पास ही बैठ गई। उनके बैठ जाने से भी कोई खास असुविधा किसी को नहीं हुई, क्योंकि एक तो वह वृद्धा काफी दुबली पतली और साधारण कद काठी की थी, दूसरे वह अपने उस शरीर को भी काफी सिकोड़ मरोड़ कर बैठी थी। उस तरह बैठ रहने से उसे खुद ही काफी असुविधा थी। उधर प्लेटफार्म पर उस बिस्तर बंद आदमी के फीते में पाँव उलझ जाने के कारण गिर पड़ने से जो पैर में मोच आ गई थी, अब गांव घाव के ठंडा पड़ने पर वह अधिक टीस पैदा करने लगी। अब वह सहज स्वाभाविक ढंग से बैठ भी नहीं पा रही थी। मोच आए पैर को उसने जो फिर ध्यान से देखा तो पाया घाव लगी जगह पर सूजन आ गई है। पैर के फूलने और दर्द के लगातार बढ़ते ही जाने के कारण अब उसके मन में एक भारी दुश्चिंता उठने लगी कि ऐसी हालत में वह इस डिब्बे से नीचे कैसे उतरेगी। बस दो स्टेशन बाद ही तो उतरना पड़ेगा। आने वाले उस स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर केवल उतरना ही तो नहीं है, बल्कि वहां से फिर दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाकर एक और रेलगाड़ी पकड़नी है। जबकि अभी हालत यह है कि वह अपने पैर को हिला भी नहीं पा रही है। ऐसी हालत में तो खड़ा भी नहीं हुआ जा सकेगा। एक बार उसने उस डिब्बे में चारों ओर निहारा। डिब्बा अनेक बंगाली नागरिकों से भरा हुआ था। हालांकि उनमें से ज्यादातर युवक थे जो उसके बच्चों के उम्र के ही थे, कुछ एक तो उसके नाती की उम्र के बराबर भी थे। डिब्बे में उपस्थित लोगों को निहार लेने के बाद अपने पहले के विभिन्न अनुभवों के आधार पर उसने अच्छी तरह समझ लिया कि आगे स्थिति क्या होगी। उनमें से कोई भी उसे खड़ा होने और फिर डिब्बे से नीचे उतरने में सहायता करेगा, इसकी उम्मीद वह नहीं लगा सकी। फिर भी अब तो यह मजबूरी ही थी, उन्हीं लोगों से सहायता करने की याचना करनी पड़ेगी, नहीं तो और कोई उपाय कहाँ है। उस वृद्धा को जिस स्टेशन पर उतरना था, रेलगाड़ी उस स्टेशन पर जा पहुंची। डिब्बे में बैठे हुए सभी लोग हड़बड़ी में उतरने लगे जिन्हें वहां उतरना था, परंतु उस वृद्धा की ओर किसी ने आंख उठाकर देखा तक नहीं।
अरे ओ भाई लोगों, जरा मुझे भी नीचे उतार दो ना, मैं अपनी चोट लगी टांग के कारण खड़ी नहीं हो पा रही हूँ। वृद्धा ने जो यह करुण विनती की थी, वह डिब्बे में उपस्थित सभी लोगों के कानों में पहुंची, परंतु उनमें से अधिकांश सज्जनों ने ऐसी मुद्रा बनाई जैसे लगा कि वे कुछ सुन ही नहीं सके। एक सज्जन जिनकी मुद्रा ऐसी थी कि उन्होंने सुन लिया, बोल पड़े, इस भिकम भिकमंगी औरत का साहस देखा आप लोगों ने? अरे कहाँ तो बिना टिकट के इस इंटर क्लास के डिब्बे में चढ़कर जा रही है और अभी यह हम लोगों से सेवा भी करवाना चाहती है। हालांकि उस महोदय ने उस वृद्धा को भिखारी समझा, परंतु वह वृद्धा महिला ना तो भिखारी थी, ना पहनावे उड़ावे से, शक्ल सूरत अथवा आचार व्यवहार से किसी भी तरह भिखारी दिखाई दे रही थी। उसके पास भी रेलवे का टिकट था। वह भी साधारण सेकंड क्लास का ना होकर रिजर्व टाइप के इंटर क्लास का ही टिकट था। एक अन्य सज्जन ने उससे भी और समझदारी भरा विचार प्रकट किया, इस असहाय बूढ़ी औरत को रास्ते में छोड़ दिया है घर वालों ने। इसका कोई पति अथवा बेटा नहीं है क्या? कितनी हैरानी की बात है यह। इतना कहकर सिगार के लंबे लंबे कश खींचते हुए, धुआं उगलते हुए वह भी नीचे उतर गए। डिब्बे में जो लोग बाकी बच रहे थे उनमें से दो चार लोगों ने अपने टिफिन कैरियर खोलकर भोजन करने में अपना मन लगा दिया। उस वृद्धा की दर्द भरी विनती उन लोगों के कानों में भी गई थी, परंतु उसकी ओर ध्यान देना उन लोगों ने उचित नहीं समझा। थोड़ी देर में वह वृद्धा अपने दोनों हाथों को टेक देकर किसी तरह घिसटते घिसटते डिब्बे के दरवाजे के सामने पहुंच गई, परंतु नीचे उतरने का साहस नहीं कर पा रही थी। अरे ओ बुढ़िया, दरवाजे से हट जाओ। एक मारवाड़ी सज्जन इतना कहकर उसके हटने का इंतजार किए बगैर ही अपने पैरों से उसे धक्का मारते हुए डिब्बे के अंदर जा घुसे। उसके पीछे पीछे एक बहुत ही हट्टा कट्टा बलिष्ठ शरीर का कुली भी चला आ रहा था। उसके सिर पर एक बहुत भारी सूटकेस और बंधा हुआ बिस्तर बंद रखा था। कुली के पीछे एक छोकरा भी चढ़ता चला आ रहा था, जिसने अपनी आंखों पर नीला चश्मा लगा रखा था तथा पैरों में चप्पल पहनी थी। उसकी साज पोशाक रंग बिरंगी और बड़े विचित्र प्रकार की थी। उसने विचित्र प्रकार की मुद्रा बनाते हुए कहा, हे दयामयी, कृपया रास्ता तो छोड़े, ठीक दरवाजे पर क्यों विराजी है? अब तुम्हें कैसे बतलाऊं बेटा, पैर में बहुत जोर से मोच आ गई है, इस वजह से नीचे नहीं उतर पा रही हूँ। ओ अच्छा, तो ये बात है, ठीक है, जरा मैं देख कर आता हूँ कि कहीं से अस्पताल का स्ट्रेचर उठाकर ला पाता हूँ। कहकर वह विचित्र हाव भाव वाला छोकरा प्लेटफार्म की उस भीड़ में ऐसा खो गया कि फिर उस दरवाजे पर लौटा ही नहीं। थोड़ी देर पहले जो बलिष्ठ शरीर वाला कुली अपने सिर पर बक्सों का बोझ लिए हुए डिब्बे में घुसा था, वह जाने के लिए अब खुले माथे होकर लौट रहा था। बाहर उतरने के लिए जगह खाली ना देखकर वहां जाकर खड़ा होकर बोला, माई जी, जरा कृपा करके थोड़ा हटकर बैठो ना, आप नाहक आने जाने के रास्ते पर क्यों बैठ गई?
उसकी बात सुनते ही वृद्धा कुहर कुहर कर रो पड़ी। मुझे बैठना नहीं है बेटा, इस स्टेशन पर उतरना है, मगर उतर नहीं पा रही हूँ। मेरे पैरों में इतनी गहरी चोट लगी है, क्या बताऊँ। ओह, यह बात आपको जाना कहाँ है? गया शहर। अच्छा, तो अभी आगे दूसरी गाड़ी में चढ़ना भी है। कोई चिंता फिक्र नहीं, आइए मैं आपको ले चलता हूँ। जिस तरह से एक हष्ट पुष्ट बड़ा पुरुष एक नन्हे बच्चे को हाथों में घेर कर गोद में उठाकर अपनी छाती से लगा लेता है, ठीक उसी प्रकार उस कुली ने उस वृद्धा को अपनी दोनों बाहों में भरकर गोदी में उठा लिया। फिर उसी तरह उठाए उठाए वह उन्हें सीधे प्रथम श्रेणी के प्रतीक्षालय वाले कमरे में लेकर चला गया। वहां उसे एक जगह बैठाते हुए बोला, माई जी आप यहीं पर आराम से बैठिए। गया शहर जाने वाली रेलगाड़ी के आने में अभी थोड़ी देरी है, परंतु आप घबराइए नहीं, मैं ठीक समय पर आकर आपको ले जाकर उस आपकी रेलगाड़ी के डिब्बे में चढ़ा दूंगा। प्रतीक्षालय के फर्श पर ही वृद्धा थोड़ी आराम की मुद्रा में बैठ गई। उस कमरे में लंबे हाथों पर पैर फैलाकर आराम से बैठी जा सकने वाली दो आराम कुर्सी पर अंग्रेजी सूट बूट में सजे धजे दो बंगाली सम्मानित व्यक्ति अपने अपने पैर पसारे लंबी ताने लेटे थे। एक सज्जन दैनिक समाचार पत्र पढ़ने में व्यस्त थे, जबकि दूसरे के हाथ में अंग्रेजी भाषा की एक मोटी सी किताब थी। उस किताब के मुख पर पृष्ठ पर मुस्कुराती हुई मुद्रा में एक अर्धनग्न युवती की तस्वीर छपी थी। उसकी मुस्कान को देखते हुए उस वृद्धा के मन में आया जैसे वह युवती उसकी ओर देखकर उसकी दुर्दशा पर व्यंग की हंसी हंसती जा रही है। उन दोनों सज्जनों के बीच जो बात शुरू हुई उससे लगा कि वह अभी इसी क्षण आरंभ नहीं हुई है, बल्कि प्रत्येक संबंध में काफी कुछ आलोचना प्रत्यालोचना पहले से होती चली आ रही है। अब बात इस तरह शुरू हुई, सभ्य समाज का नागरिक शिष्टाचार का रिवाज कोई उन्हीं पश्चिमी देशों की जागीर थोड़ी ही है। स्त्रियों के प्रति शालीन शिष्टाचार निभाने की प्रथा हमारे अपने इस देश में बहुत प्राचीन काल में भी थी। यह suvichar हमारे पुराने स्मृति शास्त्र में महाराज मनु ने ही तो लिखा है महाशय। जो सज्जन नग्न स्त्री के चित्रों वाली अंग्रेजी भाषा की पुस्तक पढ़ रहे थे, उनकी हड़बड़ाहट देख ऐसा जान पड़ा जैसे यह वाक्य उनके लिए पहली पहली बार सुना हुआ हो। वे आवेश में उठ खड़े हुए। अरे वाह, आप क्या कह रहे हैं? आप पहले आपने क्यों नहीं बताया? यदि मैं इस बात को पहले से जानता तो फिर अंग्रेज साले को यूं ही छोड़ देता। भला बतलाइए, महाराज मनु के जमाने में भी हमारे देश में स्त्री जाति के प्रति अतिशय शिष्ट और शालीन शिष्टाचार निभाने की परंपरा थी। हम लोग महा पिछड़े हुए बर्बर और जंगली तो नहीं। यह बात मैं उस छोकरे को अच्छी तरह समझा देता। वृद्धा ने अनुमान लगाया कि लगता है इससे पहले अंग्रेज जाति का कोई ब्रिटिश साहब यहाँ बैठा होगा, जिसकी भारतीयों के व्यवहार पर और उनकी सभ्यता पर की गई टिप्पणी से ये लोग आहत हो गए। उसे लगा कि इन लोगों को उसके तर्क वितर्क में अवश्य ही मुंह की खानी पड़ी होगी। संभव है कि उस गोरी चमड़ी वाले साहब ने अंग्रेजी पोशाक पहनने वाली काली चमड़ी के इस बंगाली नौजवान को जंगली और बर्बर कहकर व्यंग कर दिया हो। यह सोचकर उन्होंने मनीमन बुदबुदाते हुए कहा, इसमें कुछ गलती क्या कहा है मेरे प्यारे नौजवान बालकों, तुम लोग अभी भी बर्बर, हिंसक, जंगली और असभ्य ही हो। वैसे शिष्टाचार तुम लोगों में है ही भी, विशेषकर स्त्रियों के प्रति। अतिशालीन नागरिक शिष्टाचार तो है, परंतु वे सब केवल युवतियों और कन्याओं के साथ व्यवहार करते समय ही दिखाई पड़ता है, औरों के मामले में वह हवा हो जाता है। बंगला भाषा के अलावा वृद्धा संस्कृत और अंग्रेजी का भी सामान्य ज्ञान रखती थी, क्योंकि उस जमाने में अंग्रेजी माध्यम वाले बेथुन स्कूल में उसकी शिक्षा दीक्षा हुई थी। तभी उस दूसरे बंगाली सज्जन की दृष्टि उस वृद्धा पर पड़ी। यकायक उबल पड़े, अरे अरे अरे, यह औरत यह औरत कहाँ से आ पहुंची पहुंची यहाँ पर? लगता है कोई भीख मांगने वाली होगी, कुछ पाने की तलाश में घुस आई होगी। दूसरे बंगाली भद्र पुरुष ने अनुमान लगाया। सच कहते हो भाई, हमारा यह पूरा देशी भिखारियों से भर गया है। स्वतंत्रता मिलने के बाद से तो भिखमंगों की संख्या और बढ़ गई है। कुछ तो मांग मांग कर परेशान कर देते हैं, परंतु सभी तो वैसे नहीं, कुछ ऐसे होते हैं जो मुंह खोलकर नहीं मांग पाते। फिर तो दिखाई पड़ा कि बंगाली सुसभ्य नागरिक महोदय ने अपनी जेब से एक पैसा निकालकर फेंक दिया। उनके ऐसा गुजरने पर कर गुजरने के बाद भी वृद्धा पहले की ही तरह निर्विकार बैठी रह गई। अरे ओ बुढ़िया, पैसा उठा ले, पैसा तुम्हें दिया है। इतना होने पर भी वृद्धा ने अपना मुंह नहीं खोला। ऐसा होते देख दानदाता सभ्य सुसंस्कृत सज्जन के मन में संदेह हुआ कि संभव है यह बुढ़िया बंगाली नहीं, इसलिए परिष्कृत बंगला भाषा कही हुई बात इनको समझ नहीं आई। तब उसने राष्ट्रभाषा हिंदी का व्यवहार किया। राष्ट्रभाषा का ज्ञान उन्हें अभी कुछ पहले ही तब हुआ था जब अपनी नौकरी में सुविधा पाने के उद्देश्य से उन्होंने राष्ट्रभाषा हिंदी की एक परीक्षा उत्तीर्ण की थी। उस पैसे को मैंने तुम्हें ही दिया है, तुम बिना डरे ही उसे उठा लो। उसकी यह बात सुनकर इस बार वृद्धा चुप नहीं रह सकी। वह परिष्कृत बंगला भाषा में कह उठी, हे महाशय, मैं कोई भीख मांगने वाली नहीं। जिस तरह आप लोग भारतीय रेल के यात्री के रूप में यहाँ हैं, मैं भी भारतीय रेल की एक यात्री हूँ। अच्छा, तो फिर इस प्रतीक्षालय में क्यों आ गई? तुम्हें यह तो पता होगा यह कोई साधारण कमरा नहीं, बल्कि यह उच्च श्रेणी के टिकट धारकों का प्रतीक्षालय है। जी महाशय, मुझे सब मालूम है और मेरा अपना रेल टिकट भी उसी श्रेणी का है। इतना कह ही पाई थी कि दूसरे ही क्षण बलिष्ठ काया वाला वह कुली दरवाजे पर आता हुआ दिखाई पड़ा। वहीं से चिल्लाया चिल्लाया, उठिए माई जी, अब चलिए, गया शहर को जाने वाली रेलगाड़ी प्लेटफार्म पर आ लगी है। फिर करीब आकर उसने अपनी बलिष्ठ भुजाओं को फिर से एक नन्हे बच्चे की तरह उस वृद्धा को गोदी में उठा लिया और संभाल कर बाहर ले गया।
गया शहर जाने वाली रेलगाड़ी में भीड़ भाड़ थी, परंतु कुली बहुत ही मजबूत कद काठी का था। आज के जमाने में शारीरिक शक्ति की सभी जगह विजय होती है, अतः अपनी क्षमता का लाभ उठाते हुए यात्रियों को डांट टपट कर उन्हें सरकाते हुए डिब्बे की एक बेंच के कोने के स्थान पर आराम से बैठने की एक अच्छी जगह पाने में उसने सफलता प्राप्त कर ली। उसने वृद्धा को बहुत आराम से बैठा दिया। वह जैसे ही डिब्बे से बाहर जाने लगा, वृद्धा ने उसका हाथ पकड़कर उसे दो रुपए दिए। वृद्धा के इस व्यवहार पर कुली के साथ हिंदी भाषा में जो उसका वार्तालाप हुआ वह इस प्रकार है। नहीं माँ जी, मैं इतने पैसे नहीं ले सकता, मेरी मजदूरी कुल आठ आना ही है। फिर आप मुझे आठ आने की जगह दो रुपए क्यों दे रही हैं? अरे वाह, तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया, उसका कोई मूल्य नहीं। ले बेटा, मैंने जानबूझकर ही थोड़ा अधिक दिया है। नहीं माँ जी, आप मुझे क्षमा करें, मैं एक मजदूर हूँ और अपनी मजदूरी की ही रोटी कमाता हूँ, अपना धर्म बेचने वाला नहीं। नहीं रे, तू तो मेरा बेटा है बेटा, बेटे का ही तो काम तुमने किया है, जबकि माँ होकर भी मैंने तुम्हें अपना दूध नहीं पिलाया था। आज इस घड़ी में जो ये मामूली से अधिक पैसे दे रही हूँ, उन्हें उस दूध का दाम समझकर ही रख लो बेटा। जाओ, खुश रहो, सुखी रहो, दीर्घायु हो, भगवान तुम्हारा मंगल करे। कहते कहते वृद्धा का गला भराया, उसकी आवाज कांपने लगी। उनकी दोनों आंखों के कोनों में आंसू की बड़ी बड़ी बूंदें झिलमिलाने लगी। कुछ देर के लिए तो वह कुली आश्चर्यचकित काट सा खड़ा रह गया, परंतु उसके थोड़ी ही देर बाद उसका सिर अपने आप वृद्धा के चरणों में झुक गया। बड़े आदर के साथ उस वृद्धा को प्रणाम कर वह रेलगाड़ी के उस डिब्बे से नीचे उतर गया।